दिल्ली से सूद्रों के वाले से बड़ी खबर है यूपी बीजेपी अध्यक्ष भुपेंदर चौधरी ने रिपोर्ट दिया है। दिल्ली से सूद्रों के वाले से सूद्रों के वाले से बड़ी खबर है। तो ये देखिया हम आपको कुछ ड्राफिक्स के सरी बता रहे हैं। चिंजिन बातों का इस रपोर्ट में जिक्र किया गया है। कारकरताओं में आज संतोष है। थानों में सुनवाई ना होना भी इस रपोर्ट में जिक्र किया गया है। और जल्द बाजी में टिकट बाटे गए हैं। मौझूदा प्रतियाशियों का हैंकार भी इस रपोर्ट में जिक्र किया गया है। विधायक सांसाद एक जुट नहीं। ये अगनी वीडियो उचना से आसंतोष की सिधी पैदा हुई है। सूतर ऐसी जानकारी देते हैं कि इन सभी बातों का इस रपोर्ट में जिक्र किया गया है। ये 15 पेज की रपोर्ट है जिसे कल दिल्ली में बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष ने सहुपा है। प्रिधान मंत्री नरेंदर मोदी से मुलाकात के दोरां इस मुलाकात में ग्री मंत्री भी मौजूद रहे। ये 40,000 कारिकर टाउंस से फीड़बैक लिया गया और उसी के अधार पर ये रपोर्ट तैयार की गया है। जिसमें सूत्रों के अबाले से ये जानकारी मिल रही है कि इन सभी बातों का जिक्र है जो स्ट्रीन पर हम आपको दिखा रहे हैं। तो हार को लेकर पार्टी समीक्षा कर रही है और इसी को देखते हुए ये एक रपोर्ट तैयार की गया है क्योंकि अभी उप्चुनाफ भी होने हैं। विधानसभा के भी चुनाफ है उत्तर प्रदेश में तो ऐसे में अब पार्टी ने इस पर मन्थन शुरू कर दिया है कि आखिर कार ये जो हर एक शित्र में वोट शेयर घटा है इसके पीछे की वज़ा क्या है या फिर क्या वो कम्या रही है जिने अब आगे आने वाले ट मुलाकात के दोरान ये पंदरहा पन्नो के रिपोर्ट है जिसे सौपा है जिसमें कई मतवपून बातों का जिक्र किया गया है तो रिपोर्ट में किन बातों का जिक्र किया गया आखिरकार बीजेपी का जो वोट पासंटेज है वो यूपी में क्यों घटा है इन सभी बातों का जिक्र है सूत्रों के अवाले से जानकारी ये सामने आ रही है किन सभी मुख्यकारणों का इस रिपोर्ट में जिक्र किया गया है जो रिपोर्ट कल बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष ने प्रधान मंत्री और साथी ग्री मंत्री को सूपी है पंद्रापन्नों की ये रिपोर्ट है जिसे तैयार किया गया है 40,000 कारकरताओं से फीड़बेक के आधार पर ही और अब इसे कल प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी से मुलाकात के दोरान बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष ने सौपाए